तो चलो प्यारे बच्चे इस वाले सवाल को देखो। A child standing edge of the cliff, मतलब एक बच्चा जो है वो किसी क्लिफ पर है, क्लिफ मतलब बोले तो पहाड़ पे चढ़ गया है, तो एक बच्चा पहाड़ पे किसी क्लिफ पे चढ़ गया और ये जो है ये बिल्डिंग है, इस बिल्डिंग पे एक बच्चा चढ़ गया, हमको नहीं पता है वो कैसे चढ़ा है क्योंकि यहाँ पे कोई सीढ़ी उड़ी नहीं है। तो ये बच्चा चढ़ गया, खतरनाक बच्चा है। यहाँ से एक फेंकेगा प्रोजेक्टाइल, एक बॉडी फेंकेगा और इस क्लिप की हाइट 10 मीटर ऑलरेडी दी हुई है भाई, इस क्लिप की हाइट 10 मीटर दी हुई है और यहाँ से एक सीधा स्टोन फेंकता है हॉरिजॉन्टल से थीटा 0 डिग्री पर और हॉरिजॉन्टल से स्पीड 5 मीटर पर सेकेंड विथ फेंकता है इनिशियली, यू इतने से फेंकेगा। तो ये कहाँ लैंड करेगी, तो ये यहाँ पर कहीं लैंड करेगी। अब जब यहाँ पर लैंड करेगी तो इसके पास दो दो वेलोसिटी होगी, एक एक्स वाली होगी और एक वाई वाली होगी, ठीक है। और यहाँ पर इसकी स्पीड बदल चुकी होगी यार, यहाँ पर जो है ये जो है नेट स्पीड ये है जो कि हॉरिजॉन्टल से कुछ अल्फ़ा डिग्री पर मान लेता हूँ और यहाँ पर यू था, ये पॉइंट मैं फर्स्ट मान लेता हूँ, पॉइंट ऑफ प्रोजेक्शन, यहाँ से बॉल फेंका गया है और ये पॉइंट ऑफ लैंडिंग इसको मैं 2 मान लेता हूँ। तो देखो इस क्वेश्चन को आ, ये पूछ रहे हैं कितने से स्पीड, कितने से ग्राउंड को हिट करेगा बॉल, ये हमें निकालना है। तो इस क्वेश्चन को बेसिकली आप देखो, आप ऐसे भी कर सकते हो, प्रोजेक्टाइल के कॉन्सेप्ट से कर सकते हो, वेक्टर लगा के एक्स एक्सिस वाली स्पीड से चेंज नहीं होगी और थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन वाई में लगा दो, फिर इन दोनों का रिजल्टेंट लो लोगे तो सॉल्व हो जाएगा ये प्रॉब्लम। फर्स्ट मेथड क्या है मेरे भाई, सब फर्स्ट मेथड ऐसे ही सब लोग करते हैं प्रोजेक्टाइल के मेथड से, ठीक ना। प्रोजेक्टाइल का मतलब प्रोजेक्टाइल, ठीक है, प्रोजेक्टाइल मतलब एक्स एक्सिस वाली वेलोसिटी निकाल लिए और वाई एक्सिस वाली वेलोसिटी निकाल लिए और इनका एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर निकाल लिए, अंडर रूट कर लिए, दैट इज द ई भी आ जाएगा। बट ये प्रोसेस लंबा है, लेंदी है, मैं इसे सजेस्ट नहीं करता हूँ आपको, हम लोग स्मार्ट और अच्छे लोग हैं। तो यहाँ से हम एनर्जी कंजर्वेशन लगा देते हैं, ठीक है। तो अगर मैं एनर्जी कंजर्वेशन लगा दूँ तो mechanical energy at the point first must be equal to mechanical energy at the point 2। और अगर इन दोनों पर मैं एनर्जी कंजर्वेशन अप्लाई कर दूं तो फर्स्ट पॉइंट पे, फर्स्ट पॉइंट पे पोटेंशियल एनर्जी एम जी एच और kinetic energy half M U square, और सेकेंड पॉइंट पे पोटेंशियल गया जीरो, काइनेटिक एनर्जी गया हाफ एम बी स्क्वायर, और 2 से मल्टीप्लाई कर दो, एम को कैंसिल कर दो, तो यहाँ जो स्पीड भी की जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी two G H plus plus U square under root. This is the एक लाइन सोल्यूशन। ये एक लाइन में सॉल्व हो गया। टू जी की वैल्यू 10 रख दो, हाइट भी 10 रख दो और ये स्पीड 25 रख दो, ये सब कुछ अंडर रूट ले लोगे तो 200 और 225 अंडर रूट, 225 अंडर रूट कितना होता है यार, 15 मट-, मीटर पर सेकेंड से हिट करेगा। तो ये यहाँ से 15 मीटर पर सेकेंड से हिट करेगा, मतलब हम लोगों का बच्चों यहाँ से सेकेंड ऑप्शन मैच कर जाता है। क्यों स्पीड बढ़ गया है? क्योंकि बढ़ी हुई जो है पोटेंशियल एनर्जी जो बिल्डिंग की थी एच हाइट की वजह से थी, वही पोटेंशियल एनर्जी काइनेटिक एनर्जी में दिख रही है। तो अपना बहुत ख्याल रखो, मोटिवेटेड रहो और यार प्यारे बच्चों मुझे सपोर्ट करो प्लीज़, लाइक करो, शेयर करो और दोस्तों में, क्योंकि यार हम अच्छे और ऑथेंटिक और प्रिसाइज सोल्यूशन देंगे इस चैनल पे। तो अपना बहुत ख्याल रखो, बाय बाय, टेक केयर।